हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सबका learningwithgautam YouTube channel में। तो आज की इस वीडियो में हम करने वाले हैं biharboard class 12th Hindi के 5 मार्क्स वाले इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर को, यानी कि दीर्घ उत्तरीय प्रश्न उत्तर को hindi के आज के इस वीडियो में देखने वाले हैं। और आप लोग को पता ही हुआ कि hindi में दीर्घ उत्तरीय प्रश्न उत्तर जो है वो आपके एग्जाम में छः क्वेश्चन पूछे जाएंगे और छः में से चूज करके आपको कोई भी तीन क्वेश्चन बनाना रहेगा और हर एक क्वेश्चन रहेंगे पाँच नंबर के, यानी कि पंद्रह नंबर के दीर्घ उत्तरीय प्रश्न आपके एग्जाम में रहेंगे। समझ गए? तो आप लोग वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा क्योंकि इसी में से कई सारे क्वेश्चन आपको बोर्ड एग्जाम में देखने को मिल जाएगा। तो चलिए शुरू करते हैं फर्स्ट क्वेश्चन से, और वीडियो को आप लोग अच्छे से और ध्यानपूर्वक देखिएगा। तो पहला क्वेश्चन से शुरू करते हैं और पहला क्वेश्चन है हमारा कि लहना सिंह का परिचय अपने शब्दों में दे। यानी कि लहना सिंह जो रहता है उसने कहा था कहानी का जो नायक लहना सिंह है, और उसने कहा था कहानी जो जिसके कि लेखक चंद्र शर्मा गुलेरी हैं, तो उस कहानी का जो नायक रहता है लहना सिंह, इस लहना सिंह का जो परिचय है ये आपको अपने शब्दों में देना है। समझ गए ना, अपने शब्दों में खुद से देना है। तो समझा देते हैं आप लोग, और इसको सिर्फ आप लोगों को समझना है लेकिन लिखना है खुद से बना करके, समझ गए। तो चलिए इस तरह से आपको लिखना है शुरू में कि लहना सिंह जो होता है ये सिख राइफल में जमादार था। जमादार जो होता है ना सिपाही से थोड़ा ऊंचा पद होता है, यानी कि आप लोग आर्मी में देखे होंगे, फौज में देखे होंगे कि सिपाही का जो पोस्ट होता है वो सबसे नीचा का पोस्ट होता है, यानी कि सबसे लास्ट का पोस्ट होता है, और उससे थोड़ा ऊपर का जो पोस्ट होता है वो जमादार का पोस्ट होता है। लहना सिंह जो होता है ये बचपन से ही साहसी लड़का था। बचपन में जब लहना सिंह अमृतसर में अपने मामा के यहाँ गया था तो वहीं पर उसको एक लड़की मिलती है, सिख लड़की रहती है, उस, उस मतलब आगे चलकर उस सूबेदारनी बन जाती है। तो लड़की से एक बार बार लहना सिंह एक ही प्रश्न पूछता था कि तेरी कुड़माई हो गई, तेरी कुड़माई हो गई, यानी कुड़माई मतलब होता है तेरी सगाई हो गई, कहकर छेड़ा करता था। बार बार लहना सिंह लड़की से ये बात करता था, इस पर लड़की को इसी तरह से वो छेड़ा करता था। अब छेड़छाड़ में वह सूबेदारनी यानी कि उस सिख लड़की से प्रेम करने लगता है। और वीर के साथ साथ लहना सिंह जो है वो बुद्धिमान भी था। जब वर्षों के बाद सूबेदारनी उसे मिलती है तो उससे अपने पति और पुत्र की रक्षा की मांग करती है। अब लड़की क्या होता है वो इसी तरह से वो छेड़ती रहता है और इसी तरह से लड़का लहना सिंह उससे प्रेम भी करने लगता है। फिर लड़की का क्या होता है बाद में शादी हो जाता है। अब शादी जो हो जाता है और कई वर्षों के बाद वो लड़की यानी सूबेदारनी जो बन जाती है, लहना सिंह से जो ऊंचा पोस्ट पर रहते हैं सूबेदार, उनसे उन लड़की की शादी हो जाती है, सूबेदारनी बन जाती है। अब जब सूबेदारनी बन जाती है तो लहना सिंह से वो सूबेदारनी कहती है कि जब भी युद्ध हो तो तुम मेरे पति और मेरे पुत्र की रक्षा करना। तो लहना सिंह क्या करता है, अपनी जान देकर युद्ध में अपनी प्राण देकर वो क्या करता है, उसके पति और उसके पुत्र की रक्षा करता है। यानी कि लहना सिंह जो वचन पात्रक है, अपना वचन पूरा करता है, प्रेमी है, वीर वीरता है, इनको उसमें वीर है, बुद्धिमान होने के कारण कहानी का एक स्मरणीय पात्र है लहना सिंह। इस तरह से आप लोगों को आंसर बना करके लिखना है। लेकिन ये जो आंसर है इतना तो आपसे याद हो नहीं पाएगा। क्यों नहीं याद हो पाएगा? क्योंकि पाँच नंबर का अगर क्वेश्चन है तो आपको कम से कम एक पेज में तो आंसर लिखना पड़ेगा ना, कम से कम तो कम से कम एक पेज, ज़्यादा ज़्यादा आपको दो पेज में भी लिख सकते हैं, समझ गए। इस तरह से अगर आप लोग पूरा याद कीजिएगा तो ये पूरा तो आपसे याद नहीं होगा, इसलिए खुद से आपको ऊपर का फॉर्मेट बस देख लेना है किस तरह से आपको शुरुआत करना है आंसर लिखने का। फिर आप कहानी बनाते जाइए और पूरा कंप्लीट करते जाइए। जैसे कि आपको शुरुआत कैसे करना है कि लहना सिंह जो था एक सिख राइफल में जमादार के पोस्ट पर था, और ये जमादार का जो पोस्ट होता है सिपाही से थोड़ा ऊंचा पद होता है। बचपन से लहना सिंह साहसी था। बचपन में जब लहना सिंह अपने मामा के यहाँ अमृतसर में गया था तो वहीं पर उसको एक सिख लड़की मिलती है। वो सिख लड़की जब लहना सिंह जब अपने बचपन में मामा के यहाँ गया था उस समय उसकी उम्र थी बारह वर्ष, और उसको एक सिख लड़की जो मिलती है उसकी उम्र रहती है आठ वर्ष। यानी कि लहना सिंह बारह वर्ष का रहता है और लहना वो जो सिख लड़की रहती है वो आठ वर्ष की रहती है। तो लहना सिंह जो था वो लड़की, सिख लड़की से बार बार एक ही प्रश्न पूछता था कि तेरी कुरमाई हो गई, तेरी कुरमाई हो गई। इस पर वो जो लड़की थी वो कहती थी धत धत कहकर चली जाती थी। लहना सिंह दुकान पर दही, कभी दही लेने जाता था दुकान पर या कहीं और काम से जाता था तो बार बार लड़की से पूछता था तेरी कुरमाई हो गई, तेरी कुरमाई हो गई, यानी कि तेरी सगाई हो, कुरमाई का मतलब होता है सगाई, तेरी सगाई हो गई, तेरी सगाई हो गई। इस पर जो लड़की रहती है वो सिख लड़की आठ वर्ष की, वो धत कहकर चली जाती है। मतलब बार बार कई दिनों तक यही सिलसिला चलते रहता है। अब क्या होता है, एक दिन और फिर लहना सिंह मिल जाता है, सिख लड़की को से मिल जाता है, तो क्या करता है फिर से वही सवाल पूछता है तेरी कुरमाई हो गई। इस पर जो लड़की रहती है सिख लड़की आठ वर्ष की, वो कहती है कि देखते नहीं ये सालू मेरा, यानी कि वो जो सालू रहता है अपने सालू कहते हैं साल को, साल दिखाते हुए कहती है कि साल बताते हुए चलते कहती है कि हाँ मेरा सगाई हो गया। साल निशानी रहता होगा उस समय में कि शायद सगाई का कुछ निशानी रहता होगा, जैसे अभी अंगूठी है उस समय शायद जो सालू यानी कि वो जो साल रहता था उसका निशानी रहता होगा, तो उस साल को दिखाते हुए कहती है कि देखते नहीं मेरा ये सालू, मतलब लहना सिंह को पता चल जाता है कि हाँ उसकी सगाई हो गई। अब लहना सिंह बहुत गुस्से में आता है, ल, ल, जो सड़क पर जाते रहता है तो कई गाड़ी वाला को गाड़ी तो ऐसे लात मारते हुए चलता है, नाला में कभी किसी को गिरा देता है, इस तरह से वो जाते रहता है। फिर अपने मामा के यहाँ जाता है, फिर ऐसे कई वर्ष बीत जाते हैं, लहना सिंह अपने घर जाता है, लड़की अपने घर जाती है, ऐसे कई वर्ष बीत जाते हैं। अब लहना सिंह किस पोस्ट पे है, तो लहना सिंह जमादार के पोस्ट पर है, और उस वो जो सिपाही से थोड़ा ऊंचा पोस्ट होता है उस पोस्ट पर, जमादार के पोस्ट पर लहना सिंह जो है वो है। अब क्या होता है, उस लहना सिंह से जो ऊंचे पोस्ट पर सूबेदार रहते हैं, तो सूबेदार किसी भी काम से या ऐसे चाय पीने के लिए या किसी भी काम से लहना सिंह को अपने घर पे बुलाते हैं। अब लहना सिंह जो अपने से ऊपर के जो आदमी रहते हैं सूबेदार, उनके घर पर जाता है किसी काम से। अब जो जाता है तो वहां पर क्या देखता है कि जो बचपन में सिख लड़की मिली थी आठ वर्ष की उम्र में जो थी उस समय लहना सिंह जिस समय बारह वर्ष का था, वही सिख लड़की आज सूबेदार सूबेदार के पत्नी के रूप में उसको दिखती है, यानी कि उस सूबेदारनी बन चुकी है। समझ गए, वो जो सिख लड़की रहती है ना जिससे वो लहना सिंह बार बार कहता था तेरी कुरमाई हो गई और वो धत कर देती थी, वही लड़की जो है सूबेदार की पत्नी बन चुकी है। समझ गए। अब क्या होता है, लहना सिंह अचंभा रह जाता है, फिर कई बार बातचीत होता है, फिर इसी तरह से सूबेदार जो रहता है वो कई काम से वहाँ से उठ के चला जाता है। अब अकेले में लहना सिंह और सूबेदारनी जो रहती है वो बातचीत करती रहती है, बातचीत का सिलसिला चलते रहता है। अब जब लहना सिंह वहाँ से जाने लगता है, लहना सिंह जब जब जाने लगता है तो सूबेदारनी क्या कहती है कि जब भी युद्ध हो, वो सिर्फ एक तरह से भीख मांगती है कि जब भी युद्ध हो लहना सिंह तो तुम मेरे पति सूबेदार हजारा सिंह की, यानी कि जो सूबेदार रहता है उसका नाम रहता है हजारा सिंह, उसकी और उसके जो बेटा भी एक रहता है उस बेटा का नाम रहता है बोधा सिंह, तो तुम मेरे पति और मेरे पुत्र की रक्षा करना। उसका जो पुत्र रहता है ना बोधा सिंह, वो भी फौज में ही चला जाता है। समझ गए, तो दोनों की तुम रक्षा करना। लहना सिंह से ऐसा वचन वो मांगती है। कौन मांगती है, तो सूबेदारनी मांगती है। लहना सिंह का वचन दे करके ठीक है कर करके चल देता है। अब जब युद्ध होता है, जब जो युद्ध होता है, लहना सिंह क्या करता है, अपनी प्राण देकर उसकी रक्षा करता है। किसकी रक्षा करता है, तो सूबेदार हजारा सिंह की और उसके पुत्र बोधा सिंह की, इस दोनों की रक्षा करता है अपनी प्राण देकर। यानी कि लहना सिंह क्या है, तो वो अपने वचन पात्रक है, जो वचन देता है वो वचन निभाता है। वो जब वादा किया था कि हाँ उसका रक्षा करेगा तो वो वचन को निभाता है और सूबेदार हजारा सिंह के और उसके पुत्र बोधा सिंह की रक्षा अपनी जान देकर युद्ध में करता है। और वो प्रेमी है, यानी कि बचपन में सूबेदारनी से मन ही मन प्रेम करने लगा था, समझ गए। तो वो प्रेमी भी है, वीर भी है। वीर किस लिए है? क्योंकि वो थोड़ा और कहानी में डिटेल में है, जैसे कि वो जब जो लपटन साहब आते हैं तो उसको किस बुद्धिमानी से वो मार गिराता है, इस तरह से वो वीर भी है, समझ गए। और बुद्धिमान भी है, किस तरह से वो मार गिराता है उसको कुछ से कुछ बोल करके, यानी कि वो बुद्धिमान भी है। बुद्धिमान होने के कारण वो कहानी का एक स्मरणीय पात्र है, यानी कि उसमें सब गुण है। इस, इस वजह से वो कहानी का स्मरणीय पात्र है। ऐसा पात्र है कि जब भी हम वो चैप्टर को पढ़ेंगे ना तो चैप्टर हमेशा के लिए हमें याद हो जाता है। उस पर एक फिल्म भी बन चुकी है, तो इस तरह का वो कहानी है कि हमें हमेशा के लिए याद हो जाता है। और उसके जितने भी पात्र हैं वो हम शायद भूल भी जाए, लेकिन लहना सिंह हमें हमेशा के लिए याद हो जाता है, यानी कि एक स्मरणीय पात्र है लहना सिंह इस कहानी का। तो इस तरह से आप लोगों को इसका आंसर लिखना है। और इतना आप लोगों को बता दिया ना कि आप लोग खुद से बना करके इसको लिख सकते हैं। कम से कम पाँच नंबर का क्वेश्चन एक पेज में तो लिखना ही है, और ज़्यादा हो सके तो डेढ़ दो पेज में भी लिख सकते हैं, लेकिन कम से कम एक पेज में लिखना है, समझ गए ना, पाँच नंबर का क्वेश्चन को। और वो जो कॉपी रहता है आपका, जिस तरह का कॉपी रहता है ना अभी जिस पर आप लिखते हैं, इससे थोड़ा छोटा ही कॉपी रहता है। जब आप एग्जाम में जाएगा तो थोड़ा सा छोटा ही कॉपी रहता है। और इसके आगे जो वीडियो आएगा जब आपका एग्जाम होने वाला रहेगा तो आप लोग को बता देंगे कि ओ एम आर सीट किस तरह से भरना है, कॉपी किस तरह से प्रेजेंट करके लिखना है, कैसे थोड़ा सा साइड में जगह छोड़ना है, कि कैसे उस लिखने का फॉर्मेट लिखना है, ये सब आप लोग को बाद में बता देंगे जब एग्जाम करीब आएगा तो, समझ गए ना। अभी आप लोग को जितना पढ़ाते हैं सबको अच्छे से करते चलिए। तो इसका आंसर आप लोग को इस तरह से लिखना है कि लहना सिंह का परिचय आप लोग को इस तरह से देना है, समझ गए। अगर ये भी क्वेश्चन आ जाए उसने कहा था कहानी का सारांश लिखिए, तो आप लोग यही क्वेश्चन को इस उसमें चिपका दीजिएगा। कहानी आप लोग समझ चुके हैं, अब इस चैप्टर से कोई भी क्वेश्चन है तो खुद से आप लोग बना करके लिख सकते हैं, समझ गए। कहानी आप लोग को याद है, जब कहानी पता है तो उसके अंदर कोई भी बात पूछे तो आप लोगों को पता ही होगा ना, बस आप लोग बता दीजिएगा। और हाँ, जब जो लहना उसकी मृत्यु हो जाती है, जैसे लहना सिंह की जो मृत्यु हो जाती है तो उसके लहना सिंह एकदम गोली लग चुका है और उसकी मृत्यु करीब है, तो वो क्या करता है, जब जो जो सूबेदार हजारा सिंह रहता है वो जाने लगता है। जब वो जाने लगता है ना तो लहना सिंह एकदम लेटा हुआ है और उसकी जो सर है, उसका सर है एक वजीरा सिंह, उसका ही कोई सहपाठी रहता है, उसके साथ फौज में रहता है, उसके उसका सिर है लहना सिंह का, उसके गोद में ले रखा हुआ है। और लहना सिंह उस सूबेदार हजारा सिंह से कहता है कि जब भी तुम घर पे जाओ तो उससे तुम कह देना उसने जो मुझसे कहा था वो मैंने कर दिया। ये नहीं कहता है लहना सिंह सूबेदार हजारा सिंह से कि सूबेदारनी ने मुझसे क्या कहा था और मैंने क्या कर दिया, कुछ नहीं कहता है, सिर्फ बोलता है कि उस जब तुम जब तुम घर जाना, हजारा सिंह से कहता है सूबेदार जी जब आप घर जाइएगा तो कहिएगा सूबेदारनी से उसने जो मुझसे कहा था वो मैंने कर दिया। ये नहीं कुछ नहीं बोलता है कि उसने क्या कहा था मैंने क्या कर दिया, ना सूबेदार पूछता है हजारा सिंह कि तुमने क्या कर दिया, ऐसा क्या कर दिया या ऐसा क्या उसने कहा था, सिर्फ वो इतना ही बोलता है और सूबेदार हजारा सिंह ठीक है करके चला जाता और घर पे जाके कुछ भी बोला, लेकिन इस तरह से लहना सिंह कहता है, यानी उसने जो कहा था वो मैंने कर दिया। इसीलिए इस कहानी का नाम है उसने कहा था, समझ गए। अच्छे से आप लोग इसको समझ गए होंगे और आप लोग खुद से बना करके इसका आंसर लिखिएगा एग्जाम अगर ये क्वेश्चन पूछा जाए तो। अब करते हैं अगला क्वेश्चन।
तो अगला जो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है हमारा कि कहानी के आधार पर मालती का चरित्र के बारे में अपने शब्दों में लिखिए। कहानी के आधार पर कौन सा कहानी, तो रोज कहानी का, क्योंकि रोज कहानी की नायिका है मालती, तो रोज कहानी जो है उस कहानी के जो मेन पात्र है मालती, उसके बारे में आपको अपने शब्दों में लिखना है, नहीं कि खुद से किताब वाला भाषा लिख लीजिए या कहीं पर से कुछ उठा के यही आंसर सेम टू सेम हम जो आपको बताएंगे यही आंसर आप लोग खुद लिख लीजिए। इस आंसर जो आप लोग को बता रहे हैं इसका मेन रीजन ये है कि आप लोग को सिर्फ समझना है किस तरह से आंसर लिखना है और कहानी आप लोग को अच्छे से याद हो जाए। जब कहानी याद है तो खुद से बना करके लिख सकते हैं ना। और इसका पीडीएफ आप लोग ले लीजिएगा, नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में बॉक्स में आप लोग को WhatsApp Group का लिंक मिलेगा, उस WhatsApp Group को क्लिक करना है, WhatsApp Group में ज्वाइन हो जाना है और इसका पीडीएफ ले लेना है, समझ गया। और इस पीडीएफ को आपको सिर्फ पढ़ना है, पढ़ करके क्या होगा, पढ़ करके ये होगा कि आपको आंसर किस तरह से लिखना है, कौन कौन सा पॉइंट मेंशन करना है, वो आपको सिर्फ समझ में आ जाएगा। समझ, याद नहीं करना है, रटना नहीं है, क्योंकि बड़ा बड़ा आंसर है, रट नहीं पाएगा, इसलिए सिर्फ समझना है और खुद से आपको बना करके लिखना है, समझ गए। इसका क्वेश्चन जो है इसका आंसर देख लेते हैं। तो सिंपल सा क्वेश्चन था हमारा कि कहानी के आधार पर मालती का चरित्र के बारे में अपने शब्दों में लिखिए। कौन सा कहानी, तो रोज कहानी के आधार पर मालती का जो चरित्र रहता है, रोज कहानी का जो मेन पात्र है मालती, उसके बारे में आपको अपने शब्दों में लिखिए। तो रोज कहानी शीर्षक, रोज शीर्षक कहानी के माध्यम से माध्यम से भारतीय समाज के घरेलू स्थिति, घरेलू स्त्री के जीवन और मनोदशा का वर्णन करती है। ये जो रोज कहानी है ना, ये क्या करती है, ये किस चीज़ का वर्णन करती है, तो भारतीय समाज में यानी कि इंडियन कल्चर में आप लोग देखते होंगे कि आपके घर में, आस पड़ोस में या पूरे भारत में आप लोग देखते होंगे कि मिडिल क्लास के जो लोग होते हैं उसका जो जीवन होता है, मिडिल क्लास के लोग के, मिडिल क्लास के लोग का जीवन है, मिडिल क्लास के लोग में जो स्त्री होती है, आपकी मम्मी होती होगी, आपकी बहन होती होगी, इस तरह से जो भी स्त्री होती है उसका जो जीवन है उसी का मनोदशा का वर्णन करता है ये रोज कहानी, समझ गए ना। तो किस तरह का कहानी आप लोग को अभी समझा देते हैं। तो कहानी की जो मेन पात्र नायिका या मेन पात्र है वो मालती है। उसके चरित्र को बताने के लिए दो पक्ष रखे गए। अब जो किसी का हम कोई पक्ष बताएंगे तो अभी वो किस तरह का आदमी है ये बताएंगे, पहले वो किस तरह का आदमी था ये बताएंगे। उसी तरह से मालती का जो जीवन का जो पक्ष है, मालती का जो चरित्र है, उसका पक्ष बताने के लिए दो पक्ष रखा गया। कौन कौन सा पक्ष, तो पहला तो पक्ष रखा गया कि मालती का जीवन शादी से पहले कैसा था और शादी के बाद उसका जीवन कैसा हो जाता है। इसलिए लेखक जो है वो उसका, उसको चरित्र बताने के लिए, मालती का चरित्र बताने के लिए दो पक्ष रखते हैं, समझ गए। अब अतीत की जो मालती है, पहले शादी के जो पहले की मालती है वो एकदम उदंत है, चंचल है, स्वच्छंद है, मनोवृत्ति लड़की है, यानी कि बदमाश टाइप की जो लड़की होती है उस तरह की वो लड़की है मालती अपने शादी से पहले, समझ गए। उदंत है, एकदम चंचल है, मतलब मनो स्वच्छंद मनोवृत्ति, यानी कि अपने मन की करने वाली लड़की है। अब लेखक के अनुसार वह उसकी बहन से ज़्यादा उसकी मित्र है। अब लेखक जो अज्ञ हैं उनके अनुसार वो जो मालती है ना उसकी बहन से ज़्यादा, मतलब दूर की तो बहन रहती है, बहन से ज़्यादा लेखक उसको अपना दोस्त मानते हैं। क्यों दोस्त मानते हैं? क्योंकि बचपन से दोनों इकट्ठे खेलते थे, पढ़ते थे, लड़ते थे, तब मारपीट करते थे, मतलब उसके साथ ही रहते थे, खेलते फिरते, पढ़ते थे, मारपीट करते थे। इसके कारण लेखक जो है उसको बहन से ज़्यादा दोस्त मानते हैं।
पढ़ाई में मालती का मन एकदम नहीं लगता था। क्यों नहीं लगता था, इसका लेखक एक अच्छा सा उदाहरण देते हैं, आप लोगों को समझाने की कोशिश करते हैं। आगे जो इसका एक सिंपल सा उदाहरण देते हैं कि एक बार क्या होता है कि मालती के जो पिता रहते हैं वो उसको एक दिन एक पुस्तक यानी कि बुक ला कर देते हैं और बोलते हैं कि इसका बीस बीस पन्ना रोज तुम पढ़ना, एक हफ्ते बाद आकर देखूंगा कि तुम तुमने इसे इसे समाप्त कर चुकी हो या नहीं, अगर नहीं करोगी तो मार मार कर चमड़ी उधेड़ दूंगा। मगर मालती प्रतिदिन प्रतिदिन क्या करती है तो दस दस पन्ने फाड़ कर उस किताब से फेंक देती है और जब इसी तरह से वो किताब को समाप्त कर देती है। और जब पूछते हैं उसके पिताजी कि तुमने किताब पढ़ लिया, तो बोलते हैं मैं नहीं पढ़ूंगी, मैंने किताब पढ़कर फेंक दिया, मैं नहीं पढ़ूंगी, ऐसा जवाब देते हैं देती है मालती। इस तरह से लेखक क्या करते हैं, उदाहरण देकर आपको समझाना चाहते हैं। इस तरह से हम समझ सकते हैं कि पढ़ाई में मन, बिल्कुल भी मन नहीं लगता था मालती का शादी से पहले। अब क्या होता है, विवाह के बाद का जो मालती है, जो विवाह के शादी से पहले इस तरह की मालती थी, अब विवाह के बाद मालती का जीवन किस तरह का हो गया है, तो विवाह के बाद मालती का जो जीवन है वो दो साल में ही बदल जाता है। जो उदंत चंचल मालती थी वो आज एकदम सीधी और शांत हो गई। जो इस तरह की उदंत थी, चंचल थी मालती, जो पेज फाड़ देती थी, किताब फाड़ देती थी, बोलती थी अब मैं नहीं पढ़ूंगी, अपने मन की करने वाली लड़की थी, वो आज एकदम सीधी और शांत हो गई है। उसका जो पति है, मालती के जो पति है, उनका नाम महेश्वर है और उस जो महेश्वर है वो डॉक्टर है और डॉक्टर में किस चीज़ की बीमारी का इलाज करते हैं तो गैंग्रीन नामक एक बीमारी होता है जो कि किसी भी विषैला जीव या कांटा उंटा चुभने से हो जाता है, उसी का इलाज करते हैं महेश्वर, ठीक है। उसके जो पति चिकित्सक है यानी कि डॉक्टर है, वो इसी चीज़ का इलाज करते हैं, गैंग्रीन नामक एक बीमारी होती है उसकी, जिस वजह से ये उसके पास समय की भी कमी रहती है। अब जो डॉक्टर तो हैं महेश्वर, इस वजह से उनके पास समय की तो कमी रहती है, इसलिए वो परिवार को भी समय नहीं दे पाते, यानी मालती को भी अपना समय नहीं दे पाते, उस उससे उतना बातचीत नहीं कर पाते हैं। जो डॉक्टर मालती के पति है महेश्वर, क्योंकि वो चिकित्सक है, डॉक्टर है, उनके पास भी समय की कमी रहती है। इस कारण से मालती के साथ कठिनाई यह है कि पहाड़ी क्षेत्र में होने के कारण उसके पास कोई समाज नहीं है। अब मालती जहाँ पर रहती है ना, वो एक पहाड़ी क्षेत्र, पहाड़ी इलाका है। इस कारण इस कारण से वहाँ पर क्या होता है, बहुत सारे घर भी नहीं है, बहुत सारे लोग भी नहीं है, इसलिए मालती से कोई उतना बातचीत करता नहीं है। मालिक मालती किसी से बातचीत करने के लिए जाती है, घूम फिर कर घरेलू काम अपने छोटे बच्चों में व्यस्त रहने लगती है, सिवा उसके पास कोई विकल्प नहीं था। अब घूम फिर कर वो काम क्या करेगा, तो वही काम है, अपने पति को रोज जहाँ जहाँ पर वो डॉक्टर के लिए जाते हैं, डॉक्टर जहाँ पर वो हॉस्पिटल जाते हैं, उस हॉस्पिटल में जाने के लिए मालती महेश्वर को तैयार करती है, यानी कि खाना बनाना या और भी कई सारे काम होते हैं वो करती है। फिर अपने फिर और जो दिन का काम होता है, घर का काम होता है, वो सब करती है। फिर अपने उसका एक बच्चा रहता है टिट्टी, समझ गए ना, बच्चे का नाम याद रखिएगा कि मालती और महेश्वर के बच्चे का नाम था टिट्टी, ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन में पूछा जा सकता है। तो टिट्टी रहती है, इसी को संभालती रहती है, मतलब इसी तरीका एक रस उसका जीवन बीतता रहता है। अब उसके पास न किसी से गपशप करने का कोई टाइम रहता है, न कोई गपशप करने वाले बातचीत करने वाला रहता है। उसका जीवन है वो एक रस दैनिक जीवन है, मतलब एक जैसा ही रोज का दिन दिन रहता है, सुबह उठना वही काम, फिर वही काम, फिर सुबह उठना फिर वही काम, मतलब एक रस जीवन उसका हो गया, जिस कारण मालती जो है वो उबसी गई है, उसमें कहीं भी ताजगी प्रसन्नता नहीं है। मालती में युवती वाला रस भी नहीं है, जो एक युवती वाला रस होता है वो भी मालती में ऐसा लगता नहीं है। तो यही उसके चरित्र का वह पक्ष है जिसे जिसके प्रति हर पाठक यानी कि हर पढ़ने वाला जो है वो सहानुभूतिशील हो उठता है। एक यही उसका एक ऐसा पक्ष है जिसे इस पक्ष को पढ़कर हर एक जो पढ़ने वाला व्यक्ति होता है, इस कहानी को पढ़ने वाला व्यक्ति वो सहानुभूतिशील हो उठता है। समझ गए, यही था ये कहानी, समझ गए, सिंपल सा कहानी आप लोग खुद से लिख सकते हैं। अब आप लोग को वो क्या किस तरह से आपको इसका आंसर लिखना है अगर आपके एग्जाम में यही क्वेश्चन रहे तो, जैसे या फिर यही ये भी रह सकता है कि रोज कहानी का सारांश अपने शब्दों में लिखे, तो किस तरह से लिखना है देख समझ लीजिए कि ऊपर में आपको सिर्फ ये वाला जो फॉर्मेट है इतना आपको चाहे तो सेम रख सकते हैं, समझ गए ना, ये भी बदल सकते हैं लेकिन ये रखिएगा ना सेम तो अच्छा लगेगा, प्रेजेंटेशन करने में अच्छा लगेगा और आपके पाँच में से पाँच नंबर भी आ जाएंगे। नहीं तो कभी कभी क्या होता है आप लोग पाँच नंबर का क्वेश्चन पाँच पेज में लिखिएगा ना तो आपको टीचर जो होगा बहुत से तीन चार तीन चार नंबर दे देगा, लेकिन पाँच नंबर कैसे देता है, वो आपका प्रेजेंटेशन अच्छा होना चाहिए, मतलब दिखने में आंसर अच्छा लगना चाहिए, अंदर क्या उतना नहीं देखता, ऊपर से पढ़ते हैं टीचर, उतना आपको पढ़, पढ़ भी नहीं सकते, उनके पास टाइम भी नहीं रहता है, इसलिए ऊपर से अच्छे से देखते हैं अच्छे से लिखा हुआ है कि नहीं, कभी कभी पढ़ भी पूरा लेते हैं तो उनको अच्छा लगना चाहिए, फिर दिखने में आप कचर कुचर रखिएगा तो उतना नहीं होना चाहिए, प्रेजेंटेशन अच्छा लगना चाहिए, समझ गए। तो आपके पाँच में पाँच नंबर आ जाएगा, नहीं तो वही आप कितना भी लिखिएगा ना चार पाँच पन्ना में लिख दीजिए फिर भी तीन ही चार नंबर आएगा, इसलिए आपको अच्छे से लिखना है। तो शुरुआत आप लोगों को इस तरह से ही करना है कि अब ये जो कहानी है इसमें घरेलू महिला जो होती है, भारतीय घरेलू महिला, मिडिल क्लास की जो घरेलू महिला है, उन्हीं के जीवन का मनोदशा का वर्णन किया गया। तो कहानी की जो नायिका मालती है इस तरह से लिखना है और शुरुआत आप लोगों को कर देना है कि मालती का जीवन बताने के लिए लेखक ने दो पक्ष रखे हैं। पहला पक्ष रहता है कि मालती शादी से पहले कैसी रहती है, तो उदंत, चंचल, स्वच्छंद रहती है, इस तरह से आप लोग लिख दीजिए, अपने मन से भी बना के लिख सकते हैं कि मालती बदमाश लड़की रहती है और पढ़ने में उसका बिल्कुल मन नहीं लगता है, इस तरह से आप लोग लिख सकते हैं। जब मालती को पढ़ने में मन नहीं लगता है, क्यों नहीं मन लगता है, उसका एग्जाम्पल देकर के लेखक ये बताना चाहते हैं। एक दिन मालती के जब पिता उसको एक किताब ला कर देते हैं और बोलते हैं कि बीस बीस पन्ना तुम रोज पढ़ना, तो मालती पढ़ती नहीं है, उस किताब को फाड़ कर फेंक देती है और रोज दस दस पन्ना। और जब मालती के पिता पूछते हैं कि तुमने किताब खत्म कर दिया, तो उसने वो कहते हैं कि हाँ मैंने खत्म कर दिया पूरा, मैं नहीं पढ़ूंगा, मुझे पढ़ने में मन नहीं लगता। मतलब इस तरह की लड़की रहती है शादी से पहले मालती, समझ गए। अब बताइएगा आप लोग दूसरा पक्ष कैसे किस तरह से कि मालती का शादी के बाद का जीवन किस तरह का हो जाता है। मालती जो हो जाती है एकदम शांत हो जाती है, पहले जो इतना बदमाश लड़की थी मालती वो एकदम शांत हो जाती है, सीधी हो जाती है। और उसके पति एक डॉक्टर रहते हैं, चिकित्सक रहते हैं, इस तरह से लिखिए कि चिकित्सक अगर आपको लिखने नहीं आए, याद नहीं रहे तो आप लोग सिर्फ डॉक्टर रख सकते हैं कि मालती के पति एक डॉक्टर रहते हैं और आपको खुद बढ़ाना है कुछ नहीं बड़ा आंसर हम लिखेंगे तो ये भी लिख सकते हैं मालती के पति डॉक्टर रहते हैं, एक गैंग्रीन नामक बीमारी का इलाज करते हैं, इस तरह से लिख दीजिएगा। गैंग्रीन ये है, ये किसी भी शरीर में हो जाता है, किसी गैंग्रीन होता कैसे है, तो गैंग्रीन किसी कांटे के चुभने से हो जाता है या फिर जहाँ पर हो जाता है किसी के शरीर में उसको शरीर को काटना पड़ता है, ये सब लिख सकते हैं, समझ गए। अब जो उसके पति डॉक्टर हैं इस कारण से उनके पास टाइम नहीं रहता है तो मालती को भी टाइम नहीं दे पाते हैं, इस कारण से मालती क्या हो जाता है उबसी जाती है। मालती जहाँ पर रहती है वो पहाड़ी इलाका है, पहाड़ी इलाका में कहीं पर आस पड़ोस में ज़्यादा लोग नहीं है, इसलिए मालती एक रस जीवन से मतलब एक जैसा जीवन से उबसी गई है, उसके पास बातचीत करने के लिए आस पड़ोस में लोग भी नहीं है। इस तरह से आप लोग इसका आंसर लिखिएगा, उबसी गई है और उसमें कहीं भी ताजगी प्रसन्नता, आप क्या है रोज एक ही जीवन जिएंगे तो कहीं पर ताजगी प्रसन्नता खुशी कुछ रहती नहीं है। मालती में युवती वाला रस भी नहीं है। युवती वाला रस करने का मतलब ये है कि जो उस समय उसका आयु है, उस आयु की जो औरत जैसी औरत रहती है उस तरह से वो बिहेव भी नहीं कर रही है, उसमें ये युवती वाला रस ही नहीं है। यही उसके तो यही उसके चरित्र का एक ऐसा पक्ष है जिसे, जिसके प्रति हर पाठक सहानुभूतिशील हो उठता है। सिंपल सा आंसर था, समझ गए। खुद से आप लोगों को बना के लिखना है। जब लिखना आप शुरू कीजिएगा तो कम से कम 3 पन्ना में आपको इसका आंसर लिख ले, लेकिन उतना भी नहीं लिखना है क्योंकि आपको उतना लिखिएगा तो टीचर को लगेगा ऐसे ही कुछ भी लिख दिया है, इसलिए आपको कम लिखना है और अच्छे तरीके से लिखना है। कम कहने का मतलब आप लोग इसका आंसर 2 पेज में लिख सकते हैं, समझ गए। एक पेज में भी लिख सकते हैं, लेकिन 1.5 से 2 पन्ना में लिखेंगे 5 नंबर का आंसर, क्योंकि वो पन्ना छोट रहेगा, समझ गए ना। आपके जैसा पन्ना नहीं रहेगा आपका। आप अगर अपने यहाँ घर पर लिखिएगा उस कॉपी में आप लोग एक पेज में लिखिएगा और वहाँ पर 2 पेज में लिखिएगा, इसलिए आप लोगों को अच्छे तरीके से सही सही और कहीं पर कच कुछ नहीं करना, पूरा अच्छे से लिखना है, समझ गए ना। तो 5 नंबर आपके पक्के हो जाएंगे। अब तीसरा क्वेश्चन करते हैं और तीसरा क्वेश्चन है हमारा कि भगत सिंह की विद्यार्थियों से क्या अपेक्षाएं हैं। अब भगत सिंह जो है ना, इनकी विद्यार्थियों से क्या अपेक्षाएं हैं, समझ गए। अब ये किस चैप्टर का क्वेश्चन है, तो 6 चैप्टर है आपका, एक लेख और एक चैप्टर, एक लेख और एक पत्र, छठा चैप्टर है, समझ गए ना, जिसके लेखक भगत सिंह है। तो भगत सिंह को तो आप लोग सब जानते होंगे, अगर चैप्टर नहीं भी पढ़ेंगे फिर भी ऐसे ही भगत सिंह को आप सब जानते हैं, पूरा देश जानता है। तो भगत सिंह जो थे, इनकी विद्यार्थी सबसे क्या अपेक्षा थी, मतलब विद्यार्थी सबसे आप क्या चाहते थे, जैसे कोई किसी से कुछ चाहता है, वो इसी तरीका से भगत सिंह की विद्यार्थियों से क्या अपेक्षा थी। तो भगत सिंह की विद्यार्थियों से काफ़ी सारी अपेक्षाएं थी, मतलब बहुत सारी अपेक्षाएं थी भगत सिंह की विद्यार्थियों से। वे कहते थे, भगत सिंह जो थे वे कहते थे कि भारत को ऐसे देश सेवक की आवश्यकता है जो देश पर तन मन धन अर्पित कर सके तथा अपना सारा जीवन देश की आज़ादी या विकास के लिए न्यौछावर कर दे। मतलब भगत सिंह क्या चाहते थे, भगत सिंह की बहुत सारी अपेक्षाएं थी बच्चों से, यानी कि जो स्टूडेंट थे, विद्यार्थी थे, उस सबसे। भगत सिंह चाहते थे कि जो विद्यार्थी हैं वो अपना तन मन धन मतलब सब कुछ देश में अर्पित कर दे, सारा जीवन अपनी देश की आज़ादी के लिए, विकास के लिए न्यौछावर कर दे। जब भगत सिंह ऐसा सोचते थे कि जो काम है कि तन मन धन अपना पूरा अर्पित कर देना पूरे देश पर, ये काम सिर्फ विद्यार्थी ही कर सकते हैं और कोई ये काम नहीं कर सकता। कोई बूढ़े लोग होंगे, जवान लोग होंगे, नौजवान, वो ये काम नहीं कर सकते, ऐसा भगत सिंह का मानना था। ये काम जो है कि पूरा अपना तन मन धन पूरा देश पर लुटा देना, ये काम सिर्फ भगत बच्चे ही कर सकते हैं, विद्यार्थी ही कर सकते हैं, ऐसा भगत सिंह का मानना था। विद्यार्थी और नौजवान ही क्रांति कर सकते हैं, ऐसा भगत सिंह का मानना था कि क्रांति कौन कर सकते हैं, तो जो विद्यार्थी होंगे और जो नौजवान होंगे वही क्रांति कर सकते हैं। अतः विद्यार्थी पढ़े, साथ ही साथ पॉलिटिक्स का भी ज्ञान हासिल करे। भगत सिंह का मानना था कि विद्यार्थी पढ़े, पढ़ रहे हैं तो बहुत अच्छा बात है, पढ़े, लेकिन साथ ही साथ पॉलिटिक्स का भी ज्ञान हासिल पढ़े करे। जैसे जरूरत पड़े देश को विद्यार्थियों की तो मैदान में कूद कूद पड़े और अपने अपना सारा जीवन देश की सेवा में लगा दे। यही सारी अपेक्षाएं हैं विद्यार्थियों से अमर भगत सिंह की, समझ गए, अमर भगत सिंह की यही सारी अपेक्षाएं हैं विद्यार्थियों से। अब ये भी क्वेश्चन सिंपल सा है, आप लोग सिंपल वे में लिख सकते हैं कि भगत सिंह की विद्यार्थियों से क्या क्या अपेक्षा है। तो सिंपल सा आप लोग लिखिएगा कि भगत सिंह के विद्यार्थियों से बहुत ज़्यादा अपेक्षा है या फिर काफ़ी सारी अपेक्षा है। अपने मन से लिखना है, समझिए ना, अपने खुद से अपने शब्दों में लिखना है। आप आपका सब सिंपल भी हो सकता है, आप लोग सिंपल वे में लिखिएगा। तो भगत सिंह की विद्यार्थियों से बहुत सारी अपेक्षाएं थे। भगत सिंह चाहते थे कि देश को ऐसे सेवक मिले जो कि तन मन धन अपना अर्पित कर दे, मतलब अपना तन दे दे, अपना मतलब तन से मतलब शरीर से जो भी हो सके वो कर सके, अपना मन से मन से चाहे कि मेरा देश आज़ाद हो, देश के लिए जो कुछ करना पड़े वो करे। धन अगर विद्यार्थी के पास धन है, कुछ पैसा है, कुछ भी है, तो वो भी अर्पित कर दे, मतलब अपना तन मन धन अपने देश के लिए लगा दे।
और ये काम सिर्फ विद्यार्थी ही कर सकते हैं, ऐसा भगत सिंह का मानना था। विद्यार्थी या फिर नौजवान ही क्रांति कर सकते हैं, ये भगत सिंह का मानना था। और वो कहते थे कि विद्यार्थी पढ़े, ऐसा नहीं कि पूरा तन मन धन देश में लगा दिया, हम पढ़ रहे हैं कुछ है ही नहीं, ऐसा नहीं था। भगत सिंह कहते थे कि विद्यार्थी पढ़े, साथ ही साथ पॉलिटिक्स का भी ज्ञान रखे। किस चीज़ का? तो पॉलिटिक्स का, समझ गए ना, पॉलिटिक्स का ज्ञान हासिल करें। और जब भी देश को जरूरत हो नौजवानों की, विद्यार्थियों की, तो नौजवान और विद्यार्थी जो है वो क्रांति के लिए कूद पड़े और अपना सारा जीवन, अपना सारा कुछ देश की सेवा में लगा दे। ये सारी अपेक्षाएं जो है ये विद्यार्थियों से अमर भगत सिंह की थी, समझ गए। तो इस तरह से आपको क्वेश्चन लिखना है। तीन नंबर तक क्वेश्चन आप लोग समझ गए। अब चौथा क्वेश्चन करते हैं और चौथा क्वेश्चन जो है बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट, समझ गए। छत्रसाल की तलवार कैसी है इसका वर्णन करें, ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। जितना क्वेश्चन छः करा रहे हैं ये छः अगर कर लेते हैं ना तो इसी में से आपके तीन क्वेश्चन बन जाएंगे, समझ गए ना। बस छः क्वेश्चन आपसे एग्जाम में पूछेंगे और छः क्वेश्चन हम करवाएंगे, ये छः क्वेश्चन को कर लेते हैं ना तो तीन क्वेश्चन तो यहीं से आपको बन जाएंगे और कुछ करने का आपका जरूरत ही नहीं है। आप लोग पिछला का साल का क्वेश्चन देख सकते हैं, इसी तरीके के क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं। और इस साल जो भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं, इस साल पूछे जाने की सबसे ज़्यादा संभावना थे, चुन करके वही क्वेश्चन आप लोगों को बता रहे हैं, समझ गए ना। और सब क्वेश्चन को इस तरह से समझा रहे हैं ताकि वीडियो के लास्ट तक में आप लोगों को आंसर याद भी हो जाए। और वीडियो आप लोगों को कैसा लगा कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा, समझ गए। तो चौथा क्वेश्चन है हमारा कि छत्रसाल की तलवार कैसी है। ये भी सिंपल सा क्वेश्चन है कि कोई छत्रसाल नामक व्यक्ति हैं, उनका तलवार जो है कैसा है, ये आपको वर्णन करना है। लेकिन अगर आप लोग नहीं जानते होंगे फिर भी आप लोगों को पूरा याद हो जाएगा, बस पाँच मिनट दीजिए, समझ गए। तो छत्रसाल की जो तलवार है उसकी धार इतनी तेज है कि वो अंधकार को चीरकर निकलते सूर्य के समान चमकती प्रतीत होती है। छत्रसाल की जो तलवार है ना, जो तलवार वो इस तरह की लग रही है कि मानो जैसे कि अंधकार कैसे करता है, जैसे सुबह होता है, अब सुबह के समय क्या रहता है, पूरा अंधेरा रहता है, पूरा अंधेरा रहता है, और सूर्य भगवान जैसे ही निकलते हैं, आप कभी देखिएगा सुबह उठ करके, सुबह उठ करके कभी देखिएगा कि जैसे सूर्य भगवान जैसे ही निकलते हैं तो अंधकार को चीर करके निकल जाते हैं, वैसे ही छत्रसाल की तलवार प्रतीत होती है, जैसे कि मानो अंधकार को चीर करके सूर्य निकल रहा हो, कैसे तेज रहता है, वैसे तेज है छत्रसाल की तलवार में, समझ गए। वह गहन अंधकार की तरह प्रतीत होने वाली हाथियों के झुंड को पल भर में काटकर समाप्त कर सकती है। मतलब छत्रसाल की जो तलवार वो इतनी तेज है, इतनी तेज है कि पल भर में हाथियों का जो झुंड होता है, एक हाथी नहीं, हाथी का जो पूरा झुंड होता है, कितने सारे हाथी होते हैं झुंड में, उन सभी हाथी के झुंड को पल भर में, मतलब मतलब पल भर कहने का मतलब क्या, जैसे आंख का पलक हम झपकाएं और खोले, इतना पल भर होता है। इस पल भर में छत्रसाल की तलवार मानो ऐसी है, ऐसा लेखक कहना चाहते हैं कि पूरा हाथी को झुंड को एक बार में काट सकते, इस तरह की छत्रसाल की तलवार है। उनकी जो तलवार है छत्रसाल, मतलब क्वेश्चन सिंपल है ना, छत्रसाल का तलवार कैसा है, किस तरह का, इसका वर्णन करना है, तो इस ये है कि हाथी को पल भर में काट सकती है छत्रसाल की तलवार। और क्या है, तो उनकी जो तलवार है वो शत्रुओं के, यानी कि जो उनके शत्रु होते हैं, दुश्मन होते हैं छत्रसाल के, उनके गले में मृत्यु के समान लिपट लिपट रही है, ऐसा है। छत्रसाल की जो तलवार है उसने रौद्र रूप धारण कर रखा है, ऐसा लगता है कि मानो भगवान शिव को प्रसन्न करने के लिए शत्रुओं के सिर का माला उन्हें अर्पित करेगी। मतलब ऐसा लग रहा है कि जब जो छत्रसाल जो लड़ाई करते हैं, युद्ध में जाते हैं, तो जो युद्ध करते हैं और शत्रु का इस तरह से वो वध करते रहते हैं कि ऐसा लगता है कि मानो शिव को प्रसन्न करने के लिए शत्रुओं का सिर का माला बनाकर शिव को अर्पित करेंगे। मतलब इतना सारा सिर को काटते चलते पल भर में कि ऐसा लगता है लेखक को कि मानो क्या करेंगे, जितना भी शत्रु होगा उनका जो सिर होगा उसका सिर काटकर उसका माला बनाकर भगवान शिव को प्रसन्न करेंगे। मतलब ऐसा लेखक बताना चाहते हैं कि इतना रौद्र रूप धारण कर रखा है छत्रसाल की तलवार ने।
वह युद्ध भूमि में अपना पराक्रम दिखा रही है तथा निरंतर शत्रुओं का विनाश कर रही है। तो यही सिंपल सा क्वेश्चन था, समझ गए कि छत्रसाल की तलवार किस तरह की थी, तो ये था छत्रसाल के तलवार का वर्णन। अब इसको याद किस तरह से रखना है, इसको बस दो मिनट में आप लोग समझ जाएगा। इसको सिंपल सा याद, तीन बस पॉइंट आपको याद रखना है, फिर से आप खुद से बना कर लिखिए। पहला शुरुआत इस तरह से करना है कि छत्रसाल की तलवार की धार इतनी तेज है कि मानो वो अंधकार को चीर कर सूर्य के समान निकलती प्रतीत होती है। तो आपको एग्जाम्पल देकर समझा ही दिए कि जिस तरह से सुबह सुबह पूरा अंधेरा रहता है और सूर्य भगवान जब निकलते हैं पूर्व की ओर से तो पूरा अंधकार को चीर कर निकल जाते हैं, मतलब पूरा उजाला हो जाता है। कैसे उजाला हो जाता है, तो मानो इसी तरीका का छत्रसाल का तलवार है, खुद से बना करके अपने शब्दों में लिखिएगा, समझ गए। अब क्या कि छत्रसाल की तलवार मानो इस तरह सा लग रहा है कि हाथियों का जो झुंड होता है ना, एक हाथी नहीं, हाथियों का पूरा झुंड उसको पल भर में काट सकती है, इस तरह का छत्रसाल का तलवार है, समझ गए। और छत्रसाल की जो तलवार है उसने रौद्र रूप धारण कर रखा है। क्यों रौद्र रूप धारण कर रखा है? क्योंकि इस इतना जल्दी जल्दी और इतना फास्ट शत्रुओं का वध कर रही है कि मानो ऐसा लेखक को लग रहा है कि वो पूरा शत्रुओं का वध करके उनके सिर का माला बना करके भगवान शिव को अर्पित करेंगे। छत्रसाल इतना ज़्यादा शत्रुओं का वर्णन करें, इतना रौद्र रूप धारण कर रखा है छत्रसाल की तलवार ने, समझ गए। इस तरह से आपको आंसर याद रखना है, समझ गए। इसी तरह से आपको आंसर एग्जाम में लिखना है, समझ गए। चलिए अगला क्वेश्चन करते हैं। अब अगला जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है हमारा कि माँ के लिए कब अपने मन को समझाना कब और कठिन हो गया और क्यों। अब ये क्वेश्चन जो है ये किस चैप्टर से लिया गया, तो पुत्र वियोग जो चैप्टर है आपका कविता जो है पुत्र वियोग, और उस कविता के जो कवित्री हैं लेखिका है उनका नाम है सुभद्रा कुमारी चौहान। तो सुभद्रा कुमारी चौहान को समझाना कब कठिन हो गया, यानी कि माँ के लिए अपना मन को समझाना कब कठिन हो गया और क्यों। तो पुत्र वियोग जो चैप्टर है उसी का एक क्वेश्चन है, और पुत्र वियोग की लेखिका कौन है, तो याद रखिएगा सुभद्रा कुमारी चौहान है, समझ गए। तो इस तरह से आपको लिखना है आंसर। पहले थोड़ा सा समझ लीजिए कि जो सुभद्रा कुमारी चौहान रहती है उनकी जो पुत्र रहता है, उनका जो बेटा रहता है, उसकी आकस्मिक मृत्यु हो गई, यानी कि किसी कारण से, समझ गए ना, आकस्मिक किसी बीमारी के कारण सुभद्रा कुमारी चौहान के पुत्र की मृत्यु हो गई है और उसी पर वो चैप्टर लिखा गया, समझ गए ना। और ये एक, एक और चीज़ आपको याद रखना है, अगर आपसे ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन में पूछा जाए कि सुभद्रा कुमारी चौहान की जो कविता है पुत्र वियोग वो किस पुस्तक से लिया गया, तो मुकुल पुस्तक जो है ना उसी से लिया गया पुत्र वियोग का जो कविता है उसको, समझ गए। तो सुभद्रा कुमारी चौहान के जो पुत्र रहता है उसका मृत्यु आकस्मिक हो जाता है किसी कारणवश से। अब सुभद्रा कुमारी चौहान विवश बैठी हुई, असहाय बैठी हुई, उनको समझाना, वो रो रही है, कोई किसी किसी माँ की जो बेटे की मृत्यु हो जाएगी तो कितना असहाय विवश हो जाएगी, उसको समझाना कठिन हो जाएगा। तो वो उसी वही क्वेश्चन इसमें दिया हुआ है कि माँ को समझाना कब कठिन हो जाता है और क्यों। तो सुभद्रा कुमारी चौहान को समझाना कब और क्यों कठिन हो रहा है। तो माँ के लिए अपने मन का समझ मन को समझाना तब कठिन हो जाता है जब उसके प्यारे बेटे उसके पास नहीं होते। जब माँ को समझाना तब कठिन हो जाता है जब उसका प्यारा बेटा उसके पास नहीं होता। क्यों नहीं होता? क्योंकि उसकी आकस्मिक मृत्यु हो गई है, यानी किसी कारणवश से वो अपने बेटे से लंबे समय तक मिल नहीं पाए। या फिर ये भी हो जाता है कि माँ को समझाना तब कठिन हो जाता है जब मृत्यु ही नहीं, या फिर वो किसी कारण से कोई अपनी माँ अपने बेटे से लंबे समय तक नहीं मिल पाए, तभी उसको समझाना माँ को कठिन हो जाता है। उस परिस्थिति में माँ के लिए अपना मन को समझाना बहुत कठिन हो जाता है। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि माँ अपने पुत्र से अत्यधिक प्यार करती है, वह अपने पुत्र को पल भर के लिए भूल नहीं सकती। अब ऐसा होता क्यों है? क्योंकि माँ जो होती है अपने पुत्र से सबसे ज़्यादा प्रेम करती है, अपने पुत्र को पल भर के लिए मतलब एक क्षण के लिए भी भूल नहीं सकती है, इसलिए माँ को समझाना कठिन हो जाता है। और कविता वाला जो क्वेश्चन होगा आपका, वो क्वेश्चन आप लोग कितना भी चाहिएगा ना तो आप लोग एक पेज से दो पेज में से ज़्यादा में नहीं लिख पाए। वैसे तो लिखने के लिए कितना पेज में लिख सकते हैं, लेकिन कविता वाला अगर आप कोई क्वेश्चन लिखिएगा ना तो आप लोग एक पेज में भी लिख सकते हैं, समझ गए ना। तीन क्वेश्चन आपको बनाना है, समझ गए। ये तीन में से रहेगा, कम से कम तीन क्वेश्चन आपके बुक से रहेगा, मतलब गद्य खंड से, और तीन रहेगा काव्य खंड से, समझ गए। ये तीन तीन जो रहेगा इसमें अगर आप तीनों में से तीन बनाते हैं गद्य खंड का तो, तो आप दो पेज में लिख लीजिएगा इसका, समझ समझ गए ना आंसर। लेकिन अगर आप लोग कविता वाला का बनाते हैं प्रश्न, अगर तीन क्वेश्चन कविता वाला ही आप लोग बनाते हैं, एक भी क्वेश्चन कविता वाला बनाते हैं तो उसका आंसर आप लोग एक पेज में भी लिखिएगा तो चलेगा, समझ गए। क्योंकि कविता वाला का आंसर छोटा सा रहता है, छोटा सा नहीं लेकिन फिर भी एक पेज में तो रहता है, तो आप लोग एक पेज में भी लिख सकते हैं, समझ गए। तो ये था इसका आंसर कि माँ को समझाना कब कठिन हो जाता है या माँ का मन को समझाना कब कठिन हो जाता है और क्यों। तो माँ को समझाना तब कठिन हो जाता है जब अपने बेटे से बहुत दिनों तक नहीं मिलते, वो इसलिए कठिन हो जाता है क्योंकि माँ अपने बेटों से सबसे ज़्यादा प्रेम करती है, समझ गए। चलिए अब अगला क्वेश्चन करते हैं। तो अगला क्वेश्चन है हमारा कि पंच परमेश्वर के खो जाने के लिए कवि क्यों चिंतित है। ये किस चैप्टर से क्वेश्चन को लिया गया है? तो ये क्वेश्चन लिया गया है और जो गांव का घर कविता है सबसे लास्ट चैप्टर है, समझ रहे कविता का सबसे लास्ट चैप्टर है गांव का घर, और गांव का घर के लेखक कौन है? तो कवि ज्ञानेंद्रपति जो है वो गांव के घर कविता के लेखक है, समझ गए। उसी का ये क्वेश्चन है कि पंच परमेश्वर के खो जाने को लेकर कवि चिंतित क्यों है। पंच परमेश्वर किसको कहते हैं? तो गाँव में जो पंच होते हैं, जो सभी को कोई मुसीबत आता है किसी पर तो उसका निवारण वही करते हैं, वही फैसला करते हैं, वही न्याय वही करते हैं, तो उन्हीं को कहता कहा जाता है पंच परमेश्वर। तो पंच परमेश्वर को खो जाने को लेकर जो कवि ज्ञानेंद्रपति हैं, जो गांव के घर कविता के लेखक, वो चिंतित क्यों हैं? तो इस तरह से आपको शुरुआत करना है कि पंच परमेश्वर के खो जाने पर कवि निम्नलिखित कारणों से चिंतित है। ये भी लिख सकते हैं, या फिर आप लोग ऐसे फॉर्मेट वाइज नहीं लिख करके, मतलब लाइन बाय लाइन लिख करके पूरा आंसर एक साथ लिख लें, वो अच्छा नहीं लगेगा। इस तरह से आप लोग लिखिएगा पॉइंट टू पॉइंट तो और अच्छा लगेगा। और क्या रहेगा, टीचर एक बार पढ़ेगा और अच्छा अच्छा पॉइंट वाइज बना के लिखा है, पाँच में पाँच नंबर आपको दे देगा, समझ गए ना। इस तरह से आप लोग लिख सकते हैं। इस तरह से शुरुआत करना है कि पहले कोई भी बात विवाद होता था तो गांव में पंचायत के माध्यम से उसका निपटारा होता था, लेकिन आज सभी न्यायालय का दरवाजा खटखटाते हैं। क्वेश्चन था, सिंपल सा क्वेश्चन है कि पंच परमेश्वर को खो जाने पर कवि क्यों चिंतित है। तो पहला सा इसका पॉइंट इस तरह से लिखना है, कवि इसलिए चिंतित है कि पहले कभी कोई गाँव में कोई विवाद होता था तो क्या होता था, जो पंच परमेश्वर होते थे वही उसका निपटारा करते थे। किसी का यहाँ कोई किसी का कोई सामान चोरी कर लिया या किसी से किसी को कोई झगड़ा हो गया, लड़ाई हो गया, उसका समाधान कौन करते थे, तो पंच परमेश्वर जो गाँव में होते थे वही उसका समाधान कर देते थे और निपटारा हो भी जाता था और लोग उनकी बात मान भी लेते थे। लेकिन अब क्या हो गया, अब कहीं कहीं पर ऐसा देखने को मिलता है, नहीं तो अब क्या होता है, लोग न्यायालय यानी कि कोर्ट का दरवाजा खटखटाते हैं, यानी कि कोर्ट में जाते हैं वहीं पर उनका न्याय होता है। कोई भी काम होता है तो कोर्ट में जाते हैं और कोर्ट में उसका सुलह या जो भी हो वो होता है सिर्फ कोर्ट में। इसलिए पहला पॉइंट तो ये है कि कवि इसलिए भी चिंतित है। दूसरा पॉइंट ये है कि न्यायालय की प्रतिक्रिया जो है बहुत प्रक्रिया जो है बहुत जटिल आती है। जटिल मतलब बहुत मुश्किल होती है। गाँव में क्या होता था, आज किसी के यहाँ कुछ हुआ है क्या, किसी से कोई किसी का लड़ाई हो गया या कोई विवाद है किसी का, तुरंत कल या परसों में हो जाता था पंच परमेश्वर के द्वारा न्याय और परसों काम खत्म। यानी और अब क्या हो जाता है, न्यायालय यानी कोई लोग कोर्ट जाते हैं, आज कोर्ट जाते हैं, फिर कोर्ट का उनका तारीख आता है, फिर तारीख आता है, तारीख पर तारीख आते रहता है, यानी जो प्रक्रिया है बहुत ज़्यादा जटिल हो गया। साथ ही साथ थोड़ा पैसा भी चाहिए, और पहले ऐसा कुछ नहीं था, पंच परमेश्वर ऐसे फ्री में ही करते थे। अब कोर्ट में क्या होता है, पैसा भी चाहिए, जिसके पास पैसा नहीं हो वो जा भी नहीं सकता उतना, इसलिए प्रक्रिया जो है बहुत ज़्यादा जटिल हो गया। न्यायालय की प्रक्रिया में पीड़ित का समय, धन और श्रम भी बर्बाद होता है। अब न्यायालय में जो प्रक्रिया मिलता है, जिस प्रक्रिया से मिलता है न्याय, उसमें क्या होता है, न्याय तो मिल जाता है लेकिन उसमें समय बहुत ज़्यादा लगता है, तुरंत तो होता नहीं है। साथ ही साथ पैसा भी लगता है, धन भी लगता है, और श्रम मतलब बहुत मेहनत लगता है, आज जाना है, कल जाना है, परसों जाना है, मतलब बहुत ज़्यादा टाइम भी लगता है, समझ गए। तो इसी कारण से पंच परमेश्वर को खो जाने के लेकर कवि चिंतित है, समझ गए। ये छः क्वेश्चन आप लोगों को बताएं, छः क्वेश्चन को आप लोग अच्छे से कंप्लीट कर लीजिएगा, समझ गए। छः में से दो से तीन क्वेश्चन आपके एग्जाम में जरूर रहेंगे, सिर्फ तीन ही आपको बनाना है एग्जाम में। छः क्वेश्चन आएंगे जिसमें आपको तीन बनाना है, हम भी बताएं आपको छः। अगर आप लोग ये पूरा छः को कर लेते हैं, इसमें से दो तीन क्वेश्चन आपके एग्जाम में देखने को मिल जाएगा, समझ गए। इस अच्छा भी क्वेश्चन को आप लोग अच्छे से देख लीजिएगा। नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप लोग को WhatsApp Group का लिंक मिलेगा, वहाँ से आप लोग WhatsApp Group में ज्वाइन होकर इसका पीडीएफ ले लीजिएगा, फ्री में मिलेगा पीडीएफ। पीडीएफ लेकर के इसको सिर्फ पढ़ के रखना है, सिर्फ समझ के रखना है, समझ गए ना। और खुद सर के इतना अच्छे से बताएं, इसको आप, आप लोग खुद से बना करके लिख दीजिएगा। और आप लोगों को कुछ भी प्रॉब्लम हो फिर से वीडियो को देख लीजिएगा, फिर से याद हो जाएगा। इस तरह से आप लोग को याद रखना है, समझ गए। आशा करता हूँ आप लोग को वीडियो अच्छा लगा होगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए वीडियो के साथ।